नवस्कार दोस्तों आप देख रहें इंडिया प्रेटो इंदी आज मैं आ चुका हूँ आरेस सीटाले प्राइबेट लिमिटेड मेंटपुरी रोड बोगाँ पर आपको यहां पर दिखा रहे हैं यह आलू है यह मोहन आलू है इस आलू की आज इस कोल्ड में बोली लगी थ और इदर यह लाल आलू की विक्री हुई थी अभी हमारे साथ स्कोल्ड स्टोरेज के मैनेजर्स आप हैं और यहां पर बैपारी हैं इनसे आलू के बारें पूछें किया रेट विक्री हुई है क्या कैसी आलू की डिमांड है पिछले दिनों से सस्ता हुआ है महगा हुए आ नमस्कार वाई साथ आपका कह नाम है अनिल कुमार आदब आपका वाई साथ जहिद सेंग ठाकुर तो आलू की क्या कैसी इस्तिती है यह आलू आट सो एकतर रुपए में लिया जैसे आलू दिखा रहे हैं आपको वीडियो में कौन सा यह मोहन कुफरी है मोहन कुफरी अभी हम जिससे कहां पर खड़े हैं आप कोल्ड का नाम और आप स्कूल की मैनेजर हो जी उसके बारे नाम कोल्ड का आप बता दीए नारे सीताल है जी बोगामें पर जी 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 कितनी कैप सिटी तो है डेड़ लाक जी तो इस साल कोल्ड पूल हो गया नहीं हुआ है पुल जी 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 और इस में होलेंड बन ना वो किया ना सहते सतानवे भी है चिप सौना भी है और ये बंडवल भी है कंचन भी है होलंड भी है और ख्याती आलू जादा है इसमें जी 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 अब डंप तो खतम हो गए अभी चलते थे अब खतम हो गए अब डंप नहीं रही जी जी अब डंप बहुत कम ना के बराबर एक आद किसी किसाने नहीं बैंचा होगा बोई डंप बचा है अब तो कोल में आलू विक्री होना शुरू हो गई ठीक जी जी आज मैंने ये विक्री की है आठ सो एकात्र रुपई पैकेट त्रेपन की लूप आपको वीडियो में दिखा रहे हैं ये बड़ी आलू है अच्छा अलू है ये तोड़ी जंग लगी हुई ए आठ सो एकात्र रुपई पैकेट विक्री हुई जी और इदर ये कंचन आलू लगा हुए इस आलू में च चेचक है ये साथ सो एकात्र रुपई विकाए ये लाल आलू पैकेट इसकी आरे सिताले साइवेड लिमिटेड लो विक्री हुई है और ये आज मैं पुरी डिस्टिक में अभी हम उपश्ते दूं आज आज वहीं 24 की आलू की विक्री कर हुई है अगर जैसे आज बात की अगर आज देखा पंचन आलू देखा है इस आज की पिछले दिनों से सस्ता हुआ है ये दो चात दिन पहले कुछ सस्ता था पचास रुपए मंडी और उच्छाल मारगी पैकेट प्रतिपेकट पचास रुपए महा हो गया पचास रुपए महा हो गया जी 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 और जैसे पिछले दिनों से क्या कैसी उच्छाल आई यह आलू मैंने आठ दिन पहले अपने कोर्ड में मैंचा था आठ सो ग्यार रुपई 821 रुपई यह से भिका था ख्याती बंडवल अब यह आठ सो एकात्तर 891 रुपई तक भिक रहे हैं जी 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 एक अजार सी पार है हॉलेंड डालु सिरी नाद तो हमारे यहां कम आत्रा में है दो चार परसेंट एशिंट जीस्ट सब 67 सतानवे और हुलेंड ये एक अजार एक अजार 50 1100 रुपई तक है जी जी यह मानके चलो यह मैना चला जाए ज़ा है कि इस साल आलू की बहुत जादा महगा रहेगा या फिर की सारी रिकॉर्ड दोड़ेगा 2020 के भी उसकी क्या कैसी जानकारी है जैसे आप अभी निकासी क्या पिछली साल इस समय कैसी हो रही उसके एगासी आप बताईए ये तो देखो बताएं बाई ये किसान अभी है जो किसा मैंचेगा तो फिर तो आलू की कंडिशन खराब हो जाएगी समझ रहे आप जैसे अगर किसान दीरे दीरे आलू कुरम से निकालता रहे है तो आलू की स्तिती बिलकुल सही रहेगी किसान दीरे दीरे निकालता रहेगा तो आलू की स्तिती सही रहेगी और किसान ने रोक दि आद तो कंडिशन विगर सकती है समझे जिसाल मैं मैं नहीं थी जून में जून में इस साल जल्दी होने लगी है डंप खतम हो गए आलू अंगली साल डंप जादा थी इस वार डंप कम थे इसलिए अब की बार कोड़ों में जल्दी आलू निकलने लगा तो जो आगरा अलीगर्स चेतर के वो लोग कहते हैं कि आपके छेतर में सब्सक्राइब अच्छा होता है सिरसा गंज घतर में आलू अच्छा होता वो सैते 97200 रखते है वो सैते 97 वह अच्छा हुदा है सब्सक्राइब करता हूं कि अपना आलू समय से बैंचते रहें दीरे दीरे लाब रहेगी से फैडा रहेगा किसान वाई हो जैसे किछी के प्केड पड़ ऊस्ति आप अलुफी मंड इसलोगी बता आप शीकार नमस्कार जैसे कम ठोड़ी सारगारक कम हो गए इसलिए थोड़ी कम है तो जो आलू के विक्री यहां जो प्रेट रिखता है तो फेले तो हुआ है थोड़ा बहुत अंतर है दस्वीस रुपे का महें की वज़ा है यह है कोल्ड का अलू अब ज्यादा मांगा जा रहा है डंप का अलू कम हमें ज्यादा माग है हर्मंडी में जी जी आप जो हमारे दर्सक वीडियों रेकते हैं कि संदेश का बैचे दीरे-दीरे किसान वह अच्छा है नहीं तो बद्दा हो जाए किसानों को अलू के रेट मिल रहे हैं बढ़िया रेट मिलें अधे अधे मिलना है पांसे गालू है जार विकराय थोड़ा है दूने के पहुंच गया किसान आपका हमारे चैनल इंडिया पटेटों इंडी से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद आपका दिन सुभू जै जवान जै किसान जै